अगर आपको कमेटी वीडियो पसंद है तो इस चैनल को सस्क्राइब किजिए डीजे पी के अधार्निये नेता भासन देते हुए भाईयो बैनो मैं डीजे पी का यानी दोगला जनता पार्टी का इवा नेता गधा गोधी अरा लूट लिया जा भाई आपने लूट लिया भाईयो बैनो लोग कहते हैं देश में बिकास नहीं हुआ आज मैं बताऊंगा कितना बिकास हुआ पहले गैस सेलेंडर साड़े चार सो में मिलता था आज के समय में ग्यारा सो में मिलता है तो बताईए मैंने विकास किया की नहीं किया पहले डीजल 57 रुपे में मिलता था अभी के समय में 90 रुपे में मिलता है विकास किया की नहीं किया पहले पेट्रोल 71 रुपे में मिल जाता था अभी के समय में 97 रुपे में मिलता है विकास किया की नहीं किया पहले आटा वीस रुपे में मिलता था अभी के समय में पचास रुपे में मिलता है विकास किया की नहीं किया पहले सर्शो का तेल नब्बे रुपे में मिलता था अभी के समय में एक सो साथ में मिलता है विकास किया की नहीं किया किया ना तो मुझे वोट दो और अगली सरकार भी अपना ही होगा गोदी जी गोदी जी अपना मेल लाइन तो बोल दीजिए जाज स्री राम हमें भोट दीजिए यूथ ग्रेश के युवानेता भासन देते हुए दोस्तो मैं यूवानेता अजीत आधी आप सब का दिल से स्वागत करता हूँ हमारे गोदी जी कहते हैं कि आलू की खेती करने वाले किसानों से कि हम ऐसा मसीन लगाएंगे कि एक तरफ से आलू डालो तो एक तरफ से सुना लिक लेगा बताईए ऐसा मसीन आप कहीं देखे हैं देश की युवाद पिड़ी को गोदी जी कहते हैं पकोड़ा बेचना रुजगार है अब आप ही बताईए युवाद पिड़ी पढ़ लिक कर पकोड़ा बेचेगी हमारे गोधी जी ने देश का इतना विकास कर दिया है कि बंगलादेश की विक्तिगत आए और हमारी देश की विक्तिगत आए बराबर हो चुकी है गोधी गोधी यस पापा, एनी डॉबलोमेंट नो पापा, फार्मर हैपी नो पापा, लुमेंशेफ नो पापा, देश बेचना यस पापा मैं बस इतना ही कहना चाहूंगा कि सरकार आता जाता रहेगा अगर देश को भविश में आगे देखना है तो अभी आँख खोलिए और धारं के नाम पे नहीं, अच्छे नेता को वोट दीजिए, इसी के साथ में बिदा लेता हूं, भारत मता की जय